लाल बटन को दबा के सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को और क्लिक करें बेल आइकॉन को ताकि आपको आने वाली वीडियोस मिलती रहें बिल्कुल free. Hit the red button for subscription and click the bell icon for upcoming videos. It's free.
Barchester tower इस नावल पर एक वीडियो मैंने पहले भी बनाई थी, जो एक मतलब कुछ टॉपिक इतने डिमांडिंग नहीं होते, लेकिन मैंने ऐसे ही रैंडम वीडियो एक बना दी थी कि चलो किसी को थोड़ी हेल्प मिल जाए। लेकिन आप लोगों के काफ़ी ज़्यादा कमेंट्स आ रहे थे कि वीडियो अच्छी नहीं है और नरेशन इतनी अच्छी नहीं है, ज़्यादा डिटेल नहीं है, कुछ समझ नहीं आ रहा है। तो इसलिए मैं ये दोबारा वीडियो बना रहा हूँ, थोड़ी डिटेल वीडियो है उसके कंपैरेटिवली उसकी निस्बत काफ़ी डिटेल्ड वीडियो है और मेरी कोशिश यही है कि ये आप लोगों को समझ आ जाए नावल। Barchester Towers इस नावल को Anthony Trollope ने 1857 में लिखा था। ये एक फिक्शनल ख्याली इलाका है बार्चेस्टर, जिसके बारे में वो बात करता है। ट्रोलप क्योंकि ख़ुद भी सिविल सर्वेंट थे, इसलिए उनके ख़याल में हर इंस्टीट्यूशन में एक स्टैंडर्ड पॉलिसीज़ और प्रोसीजर होने चाहिए। नेपोटिज़म और सिफारिश नहीं चलनी चाहिए और फाइनेंशियल एब्यूज़ नहीं होना चाहिए। इस नावल का मेजर थीम तो पावर स्ट्रगल का है। चर्च में दो ग्रुप बन जाते हैं और जैसे ही बिशप की डेथ होती है तो वो ग्रुप्स एक पावर स्ट्रगल शुरू कर देते हैं चर्च पर कब्ज़े के लिए या इख्तियारात के लिए। ये बजाय चर्च की बेहतरी के लिए अपना अपना इन्फ्लुएंस कायम करने की कोशिश करते हैं कि कोई भी जो इन दोनों ग्रुप्स में से है वो कोशिश करके सारी एडमिनिस्ट्रेशन है उसका चार्ज संभाल ले और जो भी चर्च की अथॉरिटीज़ हैं, हॉस्पिटल हैं, उनका कंट्रोल भी संभाल ले और चर्च के सारे अफेयर्स जो हैं वो अपने हाथ में रखना चाहते हैं दोनों ग्रुप। अब इसके कुछ करेक्टर्स हैं, मेन करेक्टर्स, उनको हम डिस्कस कर लेते हैं। मिस्टर स्लोप ये एक इंपॉर्टेंट करेक्टर है और हमें इस इस नावल का हम इन्हें विलन भी कह सकते हैं। ये काफ़ी इंटेलिजेंट आदमी है। ये बिशप का प्राइवेट चैपलन यानी ज़ाती पादरी है और इसकी जो अपॉइंटमेंट इसलिए की गई है क्योंकि ये एक अच्छा स्पीकर है और ये अपनी बातों से ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को इम्प्रेस कर सके, ज़्यादा से ज़्यादा ऑडियंस को अपनी तरफ माइल कर सके। मगर ये सबको धोखा देता है और चर्च पर अपनी ताकत कायम रखने के लिए बहुत सारे ऐसे काम करता है जो उसे नहीं करने चाहिए। बिशप प्राउडी दूसरा करैक्टर है। ये बार्चेस्टर का बिशप है और काफ़ी कमज़ोर इंसान है। अपने और चर्च के फ़ैसले ख़ुद नहीं ले सकता। इसकी बीवी का बहुत रोब है इस पर। इसकी वाइफ का और मिस्टर स्लोप का काफ़ी अमल दखल है बिशप के तमाम अफेयर्स में। यानी बिशप कोई भी डिसीजन लेने से पहले वाइफ और स्लोप की राय लेता है। इसके बाद है मिसेस प्राउडी। ये बिशप की बीवी है और काफ़ी मगरूर है और अग्रेसिव औरत है और क्योंकि इसका बिशप पर कंट्रोल है तो ये चर्च के तमाम मामलात अपने हाथ में रखना चाहती है। मिस्टर हार्डिंग, ये चर्च का एक हॉस्पिटल था जो एक खैराती हॉस्पिटल है, तो उसका ये वार्डन हुआ करता था।
जिस ज़माने में ये नावल लिखा गया था तब चर्च के ज़रिए कई और इदारे भी चलाए जाते थे और चर्च की काफ़ी ज़्यादा वहाँ पर इम्पोर्टेंस होती थी और काफ़ी ज़्यादा इंस्टीट्यूशन भी चर्च के ज़रिए चलते थे, स्कूल, हॉस्पिटल आज भी चलते हैं, लेकिन उस वक्त काफ़ी ज़्यादा ट्रेंड था इसका। तो ये हॉस्पिटल में चर्च का एक हॉस्पिटल है, वहाँ पे ये वार्डन था हार्डिंग। लेकिन फिर न्यूज़पेपर में ऐसी रिपोर्ट्स आने लग गई कि इसकी सैलरी बहुत ज़्यादा है, इसकी पोस्ट से ज़्यादा सैलरी ले रहा है। तो हार्डिंग ने बजाय रजिस्ट करने के इसने अपनी जॉब से इस्तीफ़ा दे दिया, रिज़ाइन कर दिया। हालांकि चाहता तो ये कुछ और अरसा अपनी पोस्ट पर रह सकता था, लेकिन ये लड़ाई झगड़े को अवॉइड करता है। इसे बाद में डीन का भी ओहदा दिया जाता है, लेकिन ये एक्सेप्ट नहीं करता। वो वार्डन की पोस्ट ही दोबारा हासिल करने की कोशिश करता है। वो चाहता यही है हार्डिंग कि मुझे वार्डन की पोस्ट ही दोबारा मिल जाए। एलिनर ये हार्डिंग की बेटी है, काफ़ी अमीर और ख़ूबसूरत है और इसके शोहर की डेथ हो चुकी है। और इस नावल के तीन करेक्टर ऐसे हैं जो इससे शादी करना चाहते हैं और ये अपने बेटे और मैरी बोल्ड इसकी नंद है जिसके साथ ये रहती है। मिस्टर अरेबिन, मिस्टर अरेबिन एक बहुत इंटेलिजेंट आदमी है, वो स्कॉलर है और ऑक्सफोर्ड से पढ़ा हुआ है ये, और ये डीन ऑफ बार्चेस्टर बन जाता है और आखिर में एलिनर की मोहब्बत भी हासिल कर लेता है। डॉक्टर स्टैनहोप नेरूनी शार्लेट और बर्टी का बाप है। ये काफ़ी वक्त इटली में रहा है। जब बिशप ऑर्डर करता है कि तमाम पादरी जो अपनी ड्यूटी पर हाजिर नहीं हैं वो वापस आकर अपनी ड्यूटी संभालें, तो इसको बार्चेस्टर आना पड़ता है वापस। अच्छा, अब इस नावल का जो स्टार्ट है वो बिशप ग्रांटली की मौत से होता है। उसका बेटा बाप की मौत के बाद बिशप बनना चाहता है। अब नए बिशप की अपॉइंटमेंट का फ़ैसला क्योंकि गवर्नमेंट करती है, इसलिए आर्च डिकन ग्रांटली, बिशप ग्रांटली का बेटा, वो चाहता यही था कि इसी गवर्नमेंट में उसके वालिद की डेथ हो जाए ताकि वो बिशप बन जाए, क्योंकि इस गवर्नमेंट में कुछ लोगों से उसकी अच्छी जान पहचान थी जो बिशप को जानते थे और इसके इसके बेटे को ग्रांटली को भी जानते थे। लेकिन हुआ ऐसे कि जब बिशप की डेथ होती है तो वो गवर्नमेंट ख़त्म हो जाती है और नई गवर्नमेंट आती है, तो नए गवर्नमेंट में उसके इतने ज़्यादा ताल्लुकात नहीं होते, तो वो डॉक्टर प्राउडी को बिशप बना देते हैं और ग्रांटली कुछ भी नहीं कर पाता। डॉक्टर प्राउडी काफ़ी कमज़ोर इंसान है जो अपनी बीवी मिसेस प्राउडी के कंट्रोल में है। जैसा कि मैंने पहले बताया, इसके अपने कोई डिसीजन नहीं होते, बल्कि इसकी बीवी जो कहती है वही करता है। मिसेस प्राउडी अब चर्च का तकरीबन सारा कंट्रोल, सारे मामलात संभाल लेती है। बिशप तो मिस्टर प्राउडी ही है, लेकिन डिसीजन मिसेस प्राउडी के होते हैं। वो मिस्टर स्लोप को बिशप का नायब यानी कि प्राइवेट चैपलन हायर कर लेते हैं। मिस्टर स्लोप क्योंकि उसकी नीयत ठीक नहीं है, वो एक बुरा आदमी है, इसके बिला वजह क्रिटिसाइज़ करने की वजह से चर्च में दो ग्रुप बन गए हैं। वो दूसरों को बिला वजह क्रिटिसाइज़ करता है और इस ग्रुप में जैसे कि स्लोप है, मिस्टर एंड मिसेस प्राउडी हैं, जबकि दूसरे ग्रुप में ग्रांटली और हार्डिंग का होता है ये। ये दोनों स्लोप के अगेंस्ट हो जाते हैं। और ये नावल इन्हीं ग्रुप्स के दरमियान जो और ये नावल इन्हीं ग्रुप्स के दरमियान जो राइवलरी है, दुश्मनी है, उसी को बयान करता है। हार्डिंग अब बूढ़ा हो चुका है और वो लड़ाई झगड़े को अवॉइड करता है। वो चर्च के खैराती अस्पताल में वार्डन था, लेकिन उसकी सैलरी की जो ख़बरें अखबार में छपी कि वो बहुत ज़्यादा सैलरी ले रहा है तो उसने रिज़ाइन करना ही मुनासिब समझा। और कुछ टाइम वो चाहता था और निकाल सकता था, लेकिन उसने महाज़राई को अवॉइड किया। अब वार्डन की नौकरी दोबारा वो हासिल करना चाहता है। मिस्टर स्लोप उसे दोबारा ये जॉब ऑफ़र करता है, लेकिन कई कंडीशंस लगा देता है। मिस्टर स्लोप नहीं चाहता, दिल से वो नहीं चाहता कि ये पोस्ट इसको दोबारा मिले, वो अपना कोई आदमी वहाँ पर रखना चाहता है। मिस्टर स्लोप ये पोस्ट क्यूवरफुल को देना चाहता है ताकि चर्च के मामलात पर उसकी ग्रिप और ज़्यादा मजबूत हो जाए, इसलिए वो कंडीशन रख देता है हार्डिंग के लिए ताकि हार्डिंग इस नौकरी से इनकार ही कर दे। वो हार्डिंग को कहता है कि उसे वीक में कई बार इबादत का बंदोबस्त करना होगा, संडे स्कूल्स भी चलाने होंगे। हार्डिंग क्योंकि उम्र के इस हिस्से में है कि वो इतना ज़्यादा काम नहीं कर सकता, वो बूढ़ा हो चुका है, इसलिए वो माजरत कर लेता है। इसके बाद स्लोप का रास्ता साफ़ हो जाता है। प्राउडी जो अब बिशप बन चुका है, वो अनाउंस करता है कि जितने भी पादरी अपनी नौकरी से गैर हाजिर हैं वो फ़ौरन वापस आ जाएं। उन्हीं लोगों में एक पादरी स्टैनहोप भी है जो काफ़ी सालों से इटली में रह रहा है। उसके तीन बच्चे हैं, बेटा बर्टी जिसे कहते हैं, और वो बहुत ही बेकार और एक लापरवाह सा इंसान है। चार्लट उसकी बड़ी बेटी है जो काफ़ी समझदार है और घर का सारा सिस्टम चलाती है। छोटी बेटी उसकी है मेडलिन, जिसका शोहर उसे छोड़कर चला गया है। छोटी बेटी जिसका शोहर उसे छोड़कर चला गया है और शोहर की मारपीट से वो चलने फिरने के काबिल नहीं रही है। और छोटी बेटी जो है ये काफ़ी खूबसूरत है और आदमियों को अपनी तरफ जल्दी अट्रैक्ट कर लेती है। हार्डिंग की भी दो बेटियां हैं, एक की शादी आर्क डिकन ग्रांटली के साथ हुई थी और जबकि दूसरे दूसरी जो बेटी है एलिनर, उस वो एक अमीर बेवा है, वो अपने बच्चे के साथ रहती है। अब स्लोप जो है वो स्टैनहोप की भी बेटी के आगे पीछे नज़र आता है और दूसरी तरफ वो एलिनर से भी शादी करना चाहता है, क्योंकि वो एलिनर से काफ़ी झूठी हमदर्दी दिखाता है और वो उसके सामने ऐसे रिएक्ट करता है कि जैसे वो हार्डिंग को दोबारा वार्डन की पोस्ट दिलाने की कोशिश कर रहा है। एलिनर क्योंकि हार्डिंग की बेटी है तो वो ये ज़ाहिर करता है कि वो हार्डिंग को दोबारा वो पोस्ट दिलाने की कोशिश कर रहा है ताकि एलिनर के दिल में जगह बना सके। असल में जो है इसकी नज़र एलिनर की दौलत पर है और वो उसे कहता है कि हार्डिंग को दोबारा नौकरी दिलाने के लिए वो बिशप से बात करेगा। एलिनर ख़ुद भी स्लोप को इतना पसंद नहीं करती, बस वो इसे बर्दाश्त कर रही होती है। और ग्रांटली को भी एलिनर का स्लोप से मिलना पसंद नहीं होता। ग्रांटली क्योंकि उसकी बहन का शोहर है तो वो उसे कहता है कि स्लोप से तुम नहीं मिलो, ये बहुत बुरा आदमी है। तो एलिनर वो पहले इतनी ज़्यादा इंटरेस्टेड नहीं होती, लेकिन उसे गुस्सा आता है कि यार तुम क्यों मेरे पे इतना ज़्यादा मुसल्लत होने की कोशिश कर रहे हो। इनकी थोड़ी अनबन भी हो जाती है स्लोप की वजह से।
अरेबिन जो ऑक्सफोर्ड से तालीम याफ्ता है, वो काफ़ी शरीफ और अच्छा इंसान है और उसकी अभी शादी भी नहीं हुई है। इसी दौरान एक पादरी की पोस्ट खाली होती है तो ग्रांटली जो है वो अरेबिन को ले आता है ताकि इस लड़ाई में उसका एक ग्रुप थोड़ा स्ट्रांग हो जाए। अरेबिन क्योंकि पढ़ा लिखा है और इंटेलिजेंट भी है और वो एलिनर को भी पसंद करता है दिली दिल में, लेकिन उससे अभी उसने कहा नहीं है एलिनर से कोई भी ऐसी बात ग्रांटली ने। वो एलिनर को भी पसंद करता है, लेकिन दिली दिल में उसने अभी कुछ इकरार नहीं किया उससे। डॉक्टर स्टैनहोप का बड़ा बेटा बर्टी, जो काफ़ी निकम्मा है, उससे किसी अच्छे काम की उम्मीद नहीं होती, लेकिन उसकी बहन शार्लेट उसे ये कहती है कि बर्टी अगर एलिनर से शादी कर लो तो उसकी बहुत सारी दौलत तुम्हें मिल जाएगी। वो बर्टी को कहती है कि किसी तरह भी एलिनर को शादी के लिए राज़ी कर लो। फिर एक पार्टी में ये सब लोग शरीक होते हैं, यहाँ मौका पाकर स्लोप एलिनर से मोहब्बत का इजहार कर देता है। एलिनर उस वक्त बाग में टहल रही होती है, मगर स्लोप जैसे ही उसके करीब होने की कोशिश करता है तो वो उसे एक थप्पड़ मार देती है और अंदर चली जाती है। इसी दौरान बर्टी भी एलिनर को प्रपोज़ कर देता है और उसे बता भी देता है कि उसकी बहन ने ही उसे ये सब करने के लिए कहा है। एलिनर का ये सब कुछ सुनकर बहुत ज़्यादा दिल दुखता है, वो काफ़ी डिस्टर्ब हो जाती है। अब इसके बाद बर्टी को उसका बाप घर से निकाल देता है और वो वापस इटली चला जाता है। मिसेस प्राउडी और स्लोप के ताल्लुकात अब काफ़ी ख़राब हो चुके हैं और मिसेस प्राउडी अब स्लोप से जान छुड़ाना चाहती है। कुछ दिनों बाद डीन ऑफ बारचेस्टर मर जाता है। स्लोप ये पोस्ट हासिल करना चाहता है, मगर मिसेस प्राउडी उसे बारचेस्टर से जाने का कहती है। स्लोप एक अमीर बेवा से शादी कर लेता है और लंदन में रहने लगता है। अरेबिन जो दिली दिल में एलिनर को पसंद करता था, अब उसे डीन की पोस्ट मिल जाती है और ग्रांटली उसे ये पोस्ट दिलाने में काफ़ी मदद करता है। अब एलिनर भी अरेबिन को पसंद करने लगती है। अब एलिनर भी अरेबिन को पसंद करने लगती है और उनकी शादी हो जाती है और आखिर में अस्पताल के वार्डन की पोस्ट क्यूवरफुल को मिल जाती है।